है यहां पर हम बात करते हैं उन सब चीजों की जिससे हम अपने परस्नालिटी इंप्रूफ कर सकते हैं उसमें एक बहुत बड़ी चीज आती है वर्ड्स की प्रनंसीश तो आज हम बात करेंगे दस बहुत ही जादा कॉमन यूज होने वाले इंग्लिश के वर्ड जिनको हम कही न कहीं गलर प्रनंस करने की वज़े से अपनी परस्नालिटी को डिरेल करते हैं तो आज हम सीखेंगे उनको सही बोलने का तरीका उनको सही से प्रनंस करने का तरीका तो लेट्स बिकिन इसको सही बोलने का तरीका है टाओल और इसको गलत बोला जा सकता है टॉविल बट इस रॉंग प्रनंसिएशन इसको सही बोलने का तरीका है ब्रश मगा इसको जादतर गलत बोला जाता है ब्रुश या ब्रश ये बिलकुल गलत तरीका है मेरा थीसरा वर्ड है breakfast. Yes, इसको सही बोलने का तरीका है. Breakfast. Breakfast इसका गलत तरीका है. Breakfast is not a right word. My fourth word is almond. Yes, you hear it right. इसको बोलने का तरीका है. almond. But हम इसको गलत प्रनॉंस करते हैं. almond या almond, यह इसके गलत बोलने का तरीका है. Right is almond. इसको सही से बोलने का तरीका है अनियन और इसको गलत बोला जा सकता है ओनियन तो ये गलत बोलने का तरीका है जो अकसर हम बोलते हैं और इसको जादातर गलत प्रनांस किया जाता है बालकोनी बॉलकनी सो ये सब वर्ड्स गलत हैं सही तरीका है बालकनी my seventh word is cupboard yes you hear it right सही से बोलने का तरीका है cupboard गलत बोला जा सकता है इसे cupboard ये सब गलत वर्ड्स है my eighth word is bowl yes जादातार हम इसको बाल कहते हैं जो बिलकुल गलत तरीका है right word is bowl my ninth word is dessert yes मीठा मगए इसको गलत बोला जाता है dessert but right pronunciation is dessert my tenth word is jewelry yes इसको सही बोलने का तरीका है jewelry बड़ इसको ज्यादातार हम बोलते हैं jewelry तो ये friends मैंने आपको बताए दस word जो बहुत ही common है बड़ बहुत ही जादा mistakenly बोले जाते हैं गलत तरीके से बोले जाते हैं गलत पनंस किये जाते हैं उसकी वजह से हमारी कि परस्नालिटी कहीं न कहीं कमजोर हो जाती है आध से हम इन वोट करेंगे और इनको सही से बोलेंगे अगर friends आपको मेरे video पसंद आती है तो please मेरे video को like करें शेयर करें और subscribe करें आपको next video में मिलती हूं अपने परस्नालिटी को improve करने की enhance करने के नई तरिकी के साथ थेंक यू बाई